तो Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों आज आप लोग को थोड़ा शॉकिंग लग रहा होगा कि यहाँ पे संजीव सर के साथ राहुल सर क्या कर रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग के लिए एक सरप्राइज जो मैंने प्लान किया था कि जो टेंथ स्टैंडर्ड के जो स्टूडेंट रहेंगे उनको साइंस वन में कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जो फिजिकल चैप्टर है, और जैसा कि आप जानते हैं कि संजीव सर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, वो भी बहुत ज्यादा बेहतरीन तरीके से, साथ ही में इलेवेंथ स्टैंडर्ड को फिजिक्स पढ़ा रहे हैं। तो मैंने सर को बोला यार सर हमारे दसवीं वाले भी आपसे पढ़ना चाहते हैं, तो कुछ चैप्टर्स थे जो फिजिकल चैप्टर्स है, जैसे कि ये fourth chapter effect of electric current, फिर लेंस आएगा, फिर आपका जो, अ, चैप्टर है जो मिरर वाला जो चैप्टर है, वो सभी चैप्टर्स ना वो संजीव सर को मैंने बोला लेने के लिए। तो आप ना मेरे साथ तो पढ़ चुके हो, पिछले साल भी पढ़ा था, इस साल भी बहुत सारे चैप्टर्स मैंने पढ़ा है, लेकिन दो तीन चैप्टर्स जो है ना वो संजीव सर से पढ़ के देखो, फिजिक्स मजा आ जाएगा, क्योंकि अगले साल इलेवेंथ में जब आप फिजिक्स पढ़ोगे तो संजीव सर ही रहने वाले हैं। तो यार थोड़ा सा आदत डालो सर का और सर को देखो क्या बेहतरीन तरीके से पढ़ाते। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ये माइक संजीव सर को देता हूं और आप संजीव सर का लेक्चर देखो और उसके बाद कॉमेंट करना, और कॉमेंट करके जरूर से बताना कि आपको पढ़ के कैसा लगा, ठीक है। तो चलो Sanjeev sir, thank you so much, आप ले लो।
Thank you so much sir, thank you so much, thank you so much. चलो ओके, तो एक बार वापस से मैं अपना एंट्री कर देता हूं। Okay, so hello everyone, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से खूबसूरत से चैनल में jrtutorials में। सो, जैसा कि आपको पता है कि आप लोग भाई टेंथ स्टैंडर्ड में आ गए हो, टेंथ स्टैंडर्ड का बोर्ड है और तुमको साइंस पढ़ना है। ओके, देखो साइंस में अगर हम लोग कहानी देखने जाए तो साइंस में तीन चीजें होती हैं, तुम्हारा फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया और बायोलॉजी हो गया। बायोलॉजी आप लोग बहुत तरीके, बेहतरीन तरीके से पढ़ रहे हो, केमिस्ट्री आप बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ रहे हो, फिजिक्स भी आप बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ रहे हो। देखो तरीका सब बेहतरीन है। ओके, अब हम लोग क्या देखने वाले हैं, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आपका chapter number four which is nothing but effect of electric current. Okay, जो कि तुम लोग ने थोड़ा बहुत ओके नाइन्थ में इलेक्ट्रिक करंट के बारे में पढ़ चुके हैं, इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ चुके हैं, यस नो, करंट इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ चुके हैं। ओके, ये ऑलरेडी तुमको नाइन्थ में ये टॉपिक हो चुका है। तो नाइन्थ के टॉपिक को थोड़ा क्या करते हैं, सबसे पहले रिवाइज कर लेते हैं और नाइन्थ का टॉपिक रिवाइज करने के बाद जंप मारेंगे हम लोग टेंथ के टॉपिक में। ओके, सो अगर हम लोग बात करें, let us like talk about पहला topic which is nothing but a what is charge. Okay, अगर हम लोग चार्ज की कहानी देखने जाए तो भाई चार्ज है क्या, बेसिक चार्ज क्या है, चार्ज क्या होता है? तो चार्ज जनरली क्या होता है भाई, एक पार्टिकल होता है जिसके पास इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन की कमी होती है या फिर इलेक्ट्रॉन ज्यादा होता है। मान लो अगर कोई पार्टिकल है जिसके पास ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ गए तो that particle is called as negatively charge. हमको पता है ना दो तरह के चार्ज होते हैं, हम लोग ने बेसिक पढ़ा है, yes no, there will be a two types of charges. एक चार्ज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं पॉजिटिव चार्ज और एक चार्ज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं नेगेटिव चार्ज, हाँ या ना?
तो what is positive charge and what is negative charge, ये ये हम लोग को डिस्कशन करना है। देखो पॉजिटिव चार्ज मतलब क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज बोले तो जहां पे इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन कम होता है, ओके। और नेगेटिव चार्ज बोले तो जहां पे इलेक्ट्रॉन ज्यादा होता है, ओके, जहां पे इलेक्ट्रॉन क्या होता है, ज्यादा होता है। तो जनरली अगर हम लोग देखने जाएं तो जो फ्लो होता है that is nothing but electron, okay. अगर हम लोग बात करें कि कोई मेटल है तो उस मेटल में क्या होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्या होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जब फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं तो वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स जैसे ही कंडक्शन में आएंगे उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन फ्लो होना चालू हो जाएंगे, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन फ्लो होना चालू हो जाएंगे भाई उसके अंदर से करंट इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होना चालू हो जाएगा। यस और नो, बात समझ आई कि नहीं समझ आई? तो what is electric current, क्या होता है Electric Current? Okay, electric current की अगर हम लोग बात करें तो Electric Current क्या होता है भाई, जब कभी भी फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, फ्लो ऑफ चार्जेस हो, ओके, ये भी ऑलरेडी तुम लोगों ने पढ़ लिया है कि what is electric current, the flow of charge, flow of charge, okay, with respect to time, with respect to time. तो मतलब क्या ही होगा, मतलब यही होगा कि भाई जो आई होता है, हम लोग करंट को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, याद करो करंट को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं आई से। तो आई किसके बराबर होता है, आई बराबर होता है charge divide by time. What is Q, Q is nothing but a charge. What is Q, Q is nothing but a charge. हम लोग कैपिटल क्यू से रिप्रेजेंट कर देंगे। यहां पे देखो जरा, तो यहां पे क्या आ जाएगा, Q, Q divide by time which is nothing but a current. क्या होता है ये, करंट का डेफिनेशन है। Charge divide by time is nothing but a current का डेफिनेशन। क्लियर, समझ में आया सबको? उसका यूनिट क्या था जरा याद करो, एसआई यूनिट याद करो जरा, क्या था? यस, कमेंट करके बताओ मुझे क्या था। एम्पियर, बहुत बढ़िया, ampere is the correct answer. Okay, तो एसआई यूनिट की अगर हम लोग बात करें तो इसका एसआई यूनिट क्या था, एसआई यूनिट था तुम्हारा एम्पियर। इसको हम लोग कैपिटल ए से रिप्रेजेंट करते थे। This is nothing but a unit of current, this is nothing but a unit of current. Next हम लोग बात करें व्हाट इज कंडक्टर. भाई क्या था कंडक्टर, ध्यान से सोचो, कंडक्टर क्या था भाई, ऐसा सब्सटेंस, ऐसा मटेरियल जो क्या करता है, जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास कराता है। यस और नो? जनरली जितने भी मेटल्स होते हैं, जितने भी मेटल्स होते हैं, all metal are good conductor, yes और नो? जनरली, ओके। जैसे अगर हम लोग देखने जाएं, silver, okay, is the good conductor, copper is the good conductor, yes और no, iron is the good conductor, aluminium is a good conductor. ये सारे बेहतरीन कंडक्टर हैं। क्यों? प्रॉब्लम क्या है भाई, रीजन क्या है कि ये गुड कंडक्टर है? क्योंकि इनके पास होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन। मतलब मान लो कि एक कॉपर वायर है, तो ये कॉपर वायर के पास क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन। फ्री इलेक्ट्रॉन मतलब आजाद इलेक्ट्रॉन, जो क्या कर सकते हैं, जैसे ही मैं इनको किसी एक्सटर्नल पोटेंशियल दूंगा, मैं जैसे ही इसके साथ बैटरी लगाऊंगा, वो जो फ्री इलेक्ट्रॉन है ना वो मूव करना चालू हो जाएंगे, वो जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो मूव करना चालू हो जाएंगे। अब मान लो कि अगर मैं बात करूं इंसुलेटर की, तो इंसुलेटर क्या होते हैं भाई, जिनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते, जैसे प्लास्टिक हो गया, रबर हो गया तुम्हारा।
जैसे वुड हो गया तुम्हारा, यस और नो, इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते। ओके, तो ये क्या करते हैं, ये बिहेव करते हैं एज अ इंसुलेटर, मतलब ये करंट इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते। यस और नो, बात समझ आ रही कि नहीं समझ आ रही एवरीवन? पक्का? ओके, मेरे को और भी एग्जांपल बताना इंसुलेटर के, प्लास्टिक, रबर, वुड छोड़ के और कौन कौन से एग्जांपल है इंसुलेटर के, ये मेरे को कमेंट करके बताना। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखें what is law, Ohm's law. देखो सबसे इंपॉर्टेंट लॉ है और ऑलरेडी तुम लोग ने 11th में पढ़ा हुआ है, बट यहां पे बहुत, यहां पे क्या मैं तुमको बताता हूं, जब तक तुम 11th पढ़ोगे, 12th पढ़ोगे, ग्रेजुएशन करोगे, अगर तुम फिजिक्स से जुड़े हुए हो ना तो ये लॉ तुमको बहुत ज्यादा काम आने वाला है। Ohm's law is the most compulsory law, okay, in the physics history, याद रखना ये बहुत ज्यादा कंपलसरी लॉ है अगर करंट इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ रहे हो तो। ओम्स लॉ क्या ही पढ़ा था हम लोग ने, हम लोग ने पढ़ा था भाई जो पोटेंशियल है, okay, potential across any resistor, potential across any resistor is equals to current into resistance, yes और no? Potential across any resistance बराबर होता था, किसके बराबर होता था? करंट इनटू रेजिस्टेंस के बराबर होता था, where I is nothing but a current and R is nothing but a resistance. याद आ रहा है रेजिस्टेंस? रेजिस्टेंस का हम लोग ने एसआई यूनिट पढ़ा था, that is nothing but ohm, याद आ रहा है everyone? V is nothing but a potential, potential का एसआई यूनिट हम लोग ने पढ़ा था, that is nothing but a voltage, जिसको हम लोग वोल्ट बोलते थे, याद आ रहा है? ओके, तो ये सारा चीज रिकॉल करो, ओके, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर भूल गए हो तो क्या करो, जाओ नाइन्थ का बुक खोलो, एक बार खाली आधे घंटे के लिए उस बुक को रीड कर लो। उस बुक को रीड करोगे सारा का सारा चीज माइंड में फ्रेश हो जाएगा। और इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। क्यों वेरी इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये जो चैप्टर है ना वो पूरा का पूरा डिपेंडेंट है उस पर। तो अगर वहां की कहानी तुमको समझ में नहीं आई तो यहां की कहानी समझने में कंफ्यूजन होगा। ऐसा नहीं कि नहीं समझ पाओगे, बट कंफ्यूजन होगा। तो वो कंफ्यूजन ना हो इसलिए सारा का सारा चीजें मैंने तुमको पहले ही रिकॉल करा दी बहुत बेहतरीन तरीके से। अगर तुमको और पढ़ना है और रिकॉल करना है तो जाओ एक बार नाइन्थ का बुक खोलो, वहां पे जाओ पढ़ो आराम से, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार वहां पे पढ़ लोगे सारा चीज क्लियर हो जाएगा, फिर फटाक से आ जाना, वीडियो देख लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात सुनना आ रहा है एवरीवन? पक्का? मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा है बताना। ओके चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, इंपॉर्टेंट टॉपिक। अभी तक तो हम लोग सब रिकॉल कर रहे थे, अभी तक हम लोग सब लोग नाइन्थ की बात कर रहे थे, आज हम लोग इंपॉर्टेंट बात करेंगे। तो क्या बात करने वाले हैं आज हम लोग? आज हम लोग बात करने वाले हैं energy transfer in a electrical circuit. तो क्या होता है इलेक्ट्रिकल सर्किट? इलेक्ट्रिकल सर्किट का मतलब होता है it is nothing but a combination of, okay, different types of क्या, different types of electrical instrument. Okay, देखो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट, इलेक्ट्रिकल अप्लायंस बोल लो, जैसे बैटरी, भाई बैटरी एक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है, जैसे रेजिस्टर, रेजिस्टर इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है, ये है वायर, ये दिख रहा है, ये ये वायर है, ये वायर क्या है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है। यहां पे लगा है एमीटर, इसको बोलते हैं एमीटर, ये भी एक तरह का इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है। ये तुम्हारा वोल्ट मीटर, ये भी एक तरह का इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है। अब ये इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को एक सिस्टमैटिक तरीके से जब हम लोग अरेंज कर लेते हैं, so that is called as, उसको हम लोग बोलते हैं electrical circuit. So this is nothing but electrical circuit, जो कि ऑलरेडी तुमको पता है, ये तुम्हारा इलेक्ट्रिकल सर्किट है। हाँ या ना? बात समझ आ रही कि नहीं समझ आ रही है?
अब इसमें क्या देखना है हम लोग को कि भाई इसके अंदर कितनी एनर्जी ट्रांसफर होती है, कितना पावर ट्रांसफर होता है। तो बेसिकली हमको यहां पे क्या बात करना है, यहां पे हमको बात करना है पावर का। किसका बात करना है? पावर का बात करना है, इलेक्ट्रिकल पावर का बात करना है। तो अगर हम लोग यहां पे देखें इलेक्ट्रिकल पावर का डिस्कशन करेंगे हम लोग। क्या होता है इलेक्ट्रिकल पावर? देखो पावर का बेसिक डेफिनेशन क्या होता है मेरे को बताओ जरा। पावर का बेसिक डेफिनेशन क्या होता है? पावर का बेसिक डेफिनेशन होता है work done by time. Yes no? अगर हम लोग पावर का बेसिक डेफिनेशन देखने गए तो बेसिक डेफिनेशन क्या होता है? Work done by time. Okay, तो पावर बराबर होता है work done by time. But what is work, what is actual work? यहां पे देखो काम कौन कर रहा है, यहां पे काम कर रहा है तुम्हारा बैटरी। ओके, मान लो कि बैटरी के बाद जो पोटेंशियल है, मान लो तुम्हारे पास बैटरी के बाद जो पोटेंशियल है, ओके, वो पोटेंशियल यहां बैटरी से निकल रहा है, निकल रहा है, करंट निकल रहा है, फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, यहां पे आ रहा है। मतलब इसके अक्रॉस, ये रेजिस्टेंस के अक्रॉस कितना पोटेंशियल है, that is called VAB। इसको हम लोग ने क्या बोल दिया, इसको हम लोग ने बोल दिया VAB। मतलब potential across AB is nothing but VAB। Yes और नो? अब ये जो चार्ज को घुमा रहा है वो घुमा कौन रहा है? वो घुमा रहा है पोटेंशियल। मतलब एक्चुअल में यहां पे वर्क कौन कर रहा है? वर्क कर रहा है पोटेंशियल। कितना वर्क कर रहा है, किसके ऊपर वर्क कर रहा है? चार्ज को घुमाने के लिए वर्क कर रहा है। तो वर्क का बेसिक डेफिनेशन क्या होता है, अगर हम लोग देखने जाए तो वर्क किसके ऊपर कर रहा है? वर्क ऑन चार्ज कर रहा है। तो वर्क ऑन चार्ज कितना ही वर्क करेगा, that is W is equals to, W is equals to Q into VAB। That is work का डेफिनेशन क्या है भाई? वर्क डन किसकी वजह से हो रहा है? पोटेंशियल की वजह से। किसके ऊपर कर रहा है? चार्ज के ऊपर कर रहा है। बात समझ में आ रहा है भाई? जो बैटरी है वो चार्ज को घुमाने के लिए काम कर रहा है ना, एक एक चार्ज ऐसा घूम रहा है, सर्किट के अंदर चार्ज घूम रहा है, तो वो जो पोटेंशियल है वो चार्ज के ऊपर काम कर रहा है। कितना काम कर रहा है? W is equals to Q VAB। अब ये उठा के यहां पे चिपका दो, देखो यहां पे फॉर्मूला क्या ही है, W by time, हाँ या ना। अब यहां पे मेरे को W मिल चुका है, ये W को यहां पे सब्स्टिट्यूट कर दो। Okay, put W, put W in equation one, मान लो इसको इक्वेशन वन नाम दे दो, तो ये W का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो इक्वेशन वन में, तो क्या मिलेगा? Therefore power is equals to क्या मिलेगा मेरे को? Power is equals to W के जगह क्या आ जाएगा? W के जगह आ जाएगा Q by VAB divide by T, हाँ या ना। And what is Q by T? देखो इसके पहले इसलिए मैंने तुमको रिकॉल करा दिया था सारी चीजें। Q by T होता क्या है? Q by T तुम्हारा करंट होता है, यस और नो? मैंने इसलिए रिकॉल कराया था ना। Q by T क्या है? Q by T तुम्हारा इलेक्ट्रिकल करंट है, हाँ या ना।
तो यहां पे देखो ध्यान से, यहां पे जो Q बाय टी है उसकी जगह मैं पुट कर सकता हूं क्या करंट, तो मेरे को क्या मिलेगा, मेरे को मिलेगा P is equals to I into VAB। अब ये VAB क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि मैं पोटेंशियल कंसीडर कर रहा हूं अक्रॉस रेजिस्टेंस। पोटेंशियल कौन सा ले रहा हूं, पोटेंशियल कंसीडर कर रहा हूं across resistance. And what is I, I is nothing but the current flowing through the resistance. Okay, जितना करंट रेजिस्टर में से फ्लो हो रहा है that is nothing but a current I, उसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, current I. So this is nothing but a power. ये इतना तुमको पावर मिल गया, देखो इतना पावर है हमारे पास, power is equals to I into potential, इसको क्या बोलते हैं, पोटेंशियल। ओके, इसको क्या बोलते हैं, पोटेंशियल, जिसका यूनिट क्या होता है, वोल्टेज होता है। क्या होता है, वोल्टेज यूनिट होता है। बात में आ गया एवरीवन। ये पावर आया, अब एनर्जी निकालना है हमको, पावर आया, हम लोग को बात किसकी करनी है, हम लोग को बात करनी है एनर्जी की। तो इसको थोड़ा सा अरेंज कर देंगे, एनर्जी की बात करेंगे हम लोग आज। तो बेसिकली एनर्जी क्या होता है, देखो एनर्जी का मतलब क्या होता है, एनर्जी का बेसिक मतलब क्या होता है, एनर्जी का बेसिक मतलब होता है कि पावर को हम लोग कितने टाइम तक इस्तेमाल कर रहे हैं। भाई वो जो पावर है उसको कितने समय तक इस्तेमाल कर रहे हैं, दैट इज कॉल्ड एनर्जी, उसको ही तो हम लोग एनर्जी बोलते हैं। That is nothing but electrical energy. तो अगर हम लोग यहां पे देखने जाए तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी का बेसिक मतलब क्या होगा, ओके, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का बेसिक मतलब क्या होगा, ध्यान से देखो। इलेक्ट्रिकल एनर्जी, अभी तक हम लोग ने पावर पढ़ा, बट इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो जाएगा भाई, एनर्जी बराबर होता है पावर इंटू टाइम से। मतलब मैं पावर को कितने समय के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं। जैसे मैंने बल्ब जलाया, अब मैंने बल्ब जलाया तो बल्ब जलाने के लिए पावर चाहिए, बट वो पावर कितने समय के लिए, कितने टाइम के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं, दैट इज कॉल्ड एनर्जी. उसको क्या बोलते हैं, एनर्जी बोलते हैं, बराबर। बात समझ आ रहा है कि नहीं समझ आ रहा है एवरीवन, पक्का? ओके, तो यहां पे ध्यान से देखो, यहां पे अगर ध्यान से देखोगे तो पावर ऑलरेडी हम लोग ने निकाला हुआ है। पावर का फॉर्मूला क्या है, पावर का फॉर्मूला है आई इंटू वी। तो यहां पे अगर पुट कर देंगे तो एनर्जी क्या ही मिलेगा, एनर्जी यहां पे मिलेगा मेरे को, that is energy is equals to, power की जगह क्या आ जाएगा, I into V, that is I into V A B into time. तो this is nothing but energy का फॉर्मूला। ये आ गया मेरे पास एनर्जी का फॉर्मूला। बात समझ आ रही नहीं समझ आ रही है एवरीवन, पक्का? ये मेरे पास आ गया एनर्जी का फॉर्मूला। तो एनर्जी क्या हो जाएगा, एनर्जी हो जाएगा आई वी ए, आई बोले तो करंट, वी ए बोले तो पोटेंशियल इनटू टाइम। ओके, अब इसके अलावा मेरे पास और भी फॉर्मूलाज है। क्यों और भी फॉर्मूलाज है? Because with the help of Ohm's law, हम लोग ओम्स लॉ की मदद से ना अलग अलग फॉर्मूला डिफाइन कर सकते हैं। अब अगर यहां पे मैं ओम्स लॉ पुट करूं, अगर मैं यहां पे ओम्स लॉ पुट करूं, ओम्स लॉ क्या है अगर हम लोग देखने जाएं तो what is Ohm's law, by ओम्स लॉ मैं बोल सकता हूं V क्या होता है, V होता है I R। भाई पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल होता है करंट इनटू आर। अब ये पोटेंशियल को इसके जगह डाल दो भाई, ये V is equals to I R है ना, तो क्या करो, यहां पे जो V is equals to I R है, यहां पे जो V है उसके जगह क्या सब्स्टिट्यूट कर दो, उसके जगह सब्स्टिट्यूट कर दो I R। तो क्या ही मिलेगा, देयरफॉर तुमको एनर्जी मिलेगा, that energy is equals to, that energy is equals to that is I, और यहां पे V के जगह क्या आ जाएगा, I R, तो यहां पे V के जगह आ जाएगा I R into time. What is I I, I I क्या हो जाएगा, I square into R T, yes और no. So this is nothing but energy का एक दूसरा formula, okay, that is I square R T. और इसको ही क्या बोलते हैं, इसको ही बोलते हैं Joule's law of heating effect. Okay, अगर हम लोग देखने जाए तो यही मेरा Joule's law, yes और no, this is nothing but a Joule's law. तुम लोग जब बड़े स्टैंडर्ड में जाओगे ना, जब इलेवेंथ में जाओगे, ट्वेल्थ में जाओगे, तो बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है ये। ओके, मतलब जितने भी तुम्हारे प्रेस हो गया, जितना भी तुम्हारा गीजर हो गया, हीटर हो गया, ये जितने भी सारे हीटिंग के अप्लायंस है ना, वो सारी के सारे इसी लॉ पे काम करते हैं। That's why it is called as Joule's law, Joule's law of heating effect. Clear बात समझ आया? मतलब यहां पे मेरे पास एनर्जी का दो फॉर्मूला आ गया, एक्चुअल में तीन फॉर्मूला है। देखो एनर्जी का एक फॉर्मूला क्या आ गया, आई वी ए इंटू टाइम। एक और फॉर्मूला क्या आ गया, I square R T. Okay, मतलब आई स्क्वायर आर टी, और इसको ही क्या बोलते हैं, ये जो आई स्क्वायर आर टी आया इसको ही बोलते हैं Joule's law of heating effect. क्या बोलते हैं इसको ही, Joule's law of heating effect. और वैसे ही सेम मैं पावर का भी एक फॉर्मूला निकाल सकता हूं। पावर का भी अगर मैं निकालने जाऊं तो यहां पे एक और फॉर्मूला बनेगा, power is equals to I square R, that is I square R. यहां से एक और पावर का फॉर्मूला बन गया, एक और फॉर्मूला बनेगा। अगर हम लोग देखने जाए ना, ऐसी अगर मैं ओम्स लॉ पुट करूं तो यहां से ओम्स लॉ क्या पुट कर सकता हूं, यहां से मैं ओम्स लॉ पुट कर सकता हूं, that is I is equals to V by R, है ना। तो अगर यहां पे एक और वैल्यू पुट करूं तो एक और फॉर्मूला बनेगा। कौन सा फॉर्मूला बनेगा, देखो यहां पे इसको साइड रखता हूं, यहां पे एक और फॉर्मूला बनेगा, that is nothing but power is equals to V square by R. तीनों सेम फॉर्मूला है, ये जो तीनों फॉर्मूला है ना, तीनों डिक्टो सेम फॉर्मूला है, तीनों में कोई चेंजेस नहीं है। Power is equals to I into potential, मतलब current into potential. Power is equals to I square R, मतलब करंट का square into resistance, and power is equals to V square, मतलब पोटेंशियल का स्क्वायर डिवाइड बाय आर. ये तीनों फॉर्मूला सेम है। ऐसी मेरे पास एनर्जी के भी तीन फॉर्मूले बनेंगे, एक formula I into V into time, एक फॉर्मूला बनेगा आई स्क्वायर आर टी, और दूसरा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, V square R by T, मतलब सॉरी आर इंटू टी, तो यहां पे इंटू टी भी आ जाएगा। क्लियर, बात समझ में आई एवरीवन? पक्का? ओके, टेक अ स्क्रीनशॉट, तुम्हारे लिए नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे, टेंशन नहीं है, देख लो।
ले लिया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ओके। और ये बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन, ध्यान देना, क्योंकि इसके ऊपर ये जो लॉ है ना, बहुत बेहतरीन लॉ है, इसके ऊपर ही कहानी आता है तुम्हारा सारे अप्लायंस का, सारे हीटिंग अप्लायंस का, ओके। तो यही चीज को समझना है अपने को, ओके। बात समझ आ गई। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे इसके यूनिट की। भाई क्या यूनिट होता है, कैसे पढ़ते हैं इसको, ओके, कैसे रीड करते हैं। एनर्जी का यूनिट तो हमको पता है, दैट इज जूल। पावर का भी यूनिट हमको पता है, दैट इज वैट। बट वो आता कहां से है उसकी डिस्कशन हम लोग करेंगे आज, उसकी डिस्कशन करेंगे हम लोग, ओके। सो अगर हम लोग यहां पे देखें तो हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, हम लोग पढ़ने वाले हैं यूनिट ऑफ पावर। तो what is unit of power? Unit of power क्या होता है? तो बेसिकली पावर का फॉर्मूला क्या है? पावर का फॉर्मूला है V into I, है ना, पावर का फॉर्मूला यही है, that is potential into I. What is potential? भाई पोटेंशियल का यूनिट क्या ही होता है? देखो पोटेंशियल एक ऐसी क्वांटिटी है जिसको आ, हम लोग V से रिप्रेजेंट भी करते हैं और उसका यूनिट भी V से है, दैट इज वोल्टेज, ओके। तो अगर हम लोग वोल्टेज देखने जाएं तो ये क्या हो जाएगा, एसआई यूनिट। एसआई यूनिट बोले तो स्टैंडर्ड यूनिट। तो वोल्टेज का स्टैंडर्ड यूनिट क्या हो जाता है, दैट इज वोल्टेज। और करंट का स्टैंडर्ड यूनिट क्या होता है, दैट इज एम्पियर। ये सुनो, मतलब voltage into ampere, okay. But what is voltage? भाई वोल्टेज का एक्चुअल डेफिनेशन क्या होता है? ओके, वोल्टेज को हम लोग लिखते हैं एज जूल पर सेकेंड, है ना। वोल्टेज को हम लोग क्या लिखते हैं, जूल पर सेकेंड, ये सुनो, sorry, work done by time होता है ना, V is equals to work done by time, तो जूल पर सेकेंड। हम लोग एम्पियर को क्या लिखते हैं, एम्पियर को हम लोग लिखते हैं, एम्पियर मतलब करंट, करंट का डेफिनेशन क्या होता है, चार्ज, चार्ज के लिए कूलम डिवाइड बाय सेकंड, तो कूलम डिवाइड बाय सेकंड हो जाता है, ये सुनो, अगर हम लोग देखने जाए तो। अब इसको ही कंबाइन करके, इसको ही कंबाइन करके एक सिंगल नाम दिया जाता है, दैट इज कॉल्ड वैट। इसको ही क्या बोला जाता है, सिंगल नाम, दैट इज कॉल्ड वैट। और इसको हम लोग कैपिटल डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर बात समझ में आ रही है? उसको तुम लोग वोल्टेज इंटू एम्पियर लिखो, वोल्ट इंटू एम्पियर लिखो, या फिर तुम उसको वैट लिखो, दोनों सेम चीज है। This is nothing but a unit of power, this is nothing but a unit of power. Clear बात समझ में आ रहा है? बट ये जो वैट है ना, it is very small unit, watt is very small unit, watt is very small unit. अब since watt is very small unit, we generally use, we use the, हम लोग क्या यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं किलो वैट। तो वन किलो वैट बराबर होता है थाउजेंड वैट से। जैसे वन किलोग्राम बराबर होता है थाउजेंड ग्राम से, वैसे ही वन किलो वैट बराबर होता है थाउजेंड वैट से। ये चीज का ध्यान देना, ये चीज का ध्यान देना, वन किलो वैट हमेशा बराबर होता है किससे, थाउजेंड वैट से। ओके, एमसीक्यू में जो फिलिंग द ब्लैंक है उसमें आने का चांसेस होता है ये चीज का। क्लियर बात समझ में आ रहा है एवरीवन? पक्का?
ओके, समझ में आया what is the unit of power? भाई पावर का यूनिट क्या होता है, पावर का फॉर्मूला क्या होता है, हम लोग फॉर्मूला देख के बता सकते हैं। पावर का फॉर्मूला क्या होता है, V into आई, तो उसका यूनिट क्या हो जाएगा, या फिर उसको वोल्ट इंटू एम्पियर बोलो, या फिर उसको वॉट बोलो, वो, या फिर उसको वॉट बोलो। क्लियर? पक्का? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे हम लोग, heating effect of electric current. Okay, heating effect of electric current. अब भी हम लोग ने थोड़ी देर पहले एक फॉर्मूला पढ़ा, क्या फॉर्मूला पढ़ा भाई? एनर्जी जो है वो बराबर है किसके, आई स्क्वायर आर टी के, हाँ या ना भाई? जो एनर्जी है वो बराबर है किसके, आई स्क्वायर आर टी के। अब अगर मैं जितना ज्यादा करंट किसी वायर, किसी रेजिस्टेंस में से पास कराऊं, उतना ज्यादा वो क्या प्रोड्यूस करेगा, उतना ज्यादा वो हीट प्रोड्यूस करेगा, एंड, uh, मतलब उतना ज्यादा वो एनर्जी प्रोड्यूस करेगा। And this energy, and this energy is in the form of, किसके फॉर्म में है, हीट के फॉर्म में है। And this energy is in the form of heat. Okay, so यहां पे मैं लिख सकता हूं हीट का formula, that is heat is equals to I square R T. तो यही मेरा एनर्जी का फॉर्मूला है और यही मेरे हीट का फॉर्मूला है। अब इसके ऊपर कौन-कौन से अप्लायंस काम करते हैं, तो यहां पे तुम लोग देख सकते हो। Okay, this is your nichrome wire. ये क्या है तुम्हारा नाइक्रोम वायर है, ये यूज होता है जनरली तुम्हारे हीटर में। ओके, तुम लोग ने देखा रहेगा जो हीटर होता है ना, ठंडी में हम लोग को जरूरत पड़ता है, ऐसा कॉइल हुआ रहता है, जैसी इसके अंदर से करंट फ्लो कर, फ्लो कराते हैं तो ये थोड़ा ग्लो करना चालू करता है और हीट प्रोड्यूस करना चालू करता है। ऐसा क्यों होता है मालूम है क्या? Because it has a high melting point. Okay, याद रखना ये ग्लो क्यों करते हैं, because of high melting point की वजह से। हाई मेल्टिंग पॉइंट लगभग 3600 लगभग, ओके, 3600 डिग्री सेल्सियस तक इनका, 3600 से लेके वो 4000 तक भी जाता है। तो इनका जो ये है ना मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत हाई है, तो मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई है इसलिए हम लोग इसको यूज करते हैं। ओके, ये नाइक्रोम वायर है, ऐसा कॉइल रहता है, ऐसा छोटा छोटा कॉइल रहता है, उस कॉइल के अंदर से करंट पास होता है। अब जितना ज्यादा करंट पास होगा उतना ज्यादा रेजिस्टेंस, और जितना ज्यादा रेजिस्टेंस रहेगा, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस भी बहुत ज्यादा रहता है, हाई रेजिस्टेंस रहता है ये। ओके, पहला पॉइंट ये है। सेकंड पॉइंट क्या है, हाई रेजिस्टेंस। हाई रेजिस्टेंस, इनका जो रेजिस्टेंस का वैल्यू है वो भी बहुत ज्यादा रहता है। मेल्टिंग क्यों यूज करते हैं इसको? Because of high melting point. भाई इनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा रहता है और बिकॉज ऑफ हाई रेजिस्टेंस, इनका रेजिस्टेंस भी ज्यादा रहता है। देखो ना करंट फ्लो हो रहा है, अब मान लो उसके अंदर से करंट फ्लो हो रहा है, अब अगर करंट को कोई रोकेगा, रेजिस्टेंस मतलब क्या, which oppose the flow of current. अब अगर वो करंट को बहुत रोकेगा, बहुत रोकेगा तो करंट को गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? अब करंट को गुस्सा आएगा तो करंट गर्म होगा, यस नो, वो हीट प्रोड्यूस करेगा। क्या प्रोड्यूस करेगा? हीट प्रोड्यूस करेगा। तो इसलिए बहुत ज्यादा ये लोग गर्म हो जाते हैं। ओके, यही सेम एप्लीकेशन होता है तुम्हारे जो टंगस्टन वाला बल्ब आता है ना, हमारा जो बल्ब आता है उसके अंदर देखा रहेगा ये, ये जो कॉइलिंग होता है यहां पे, यहां पे टंगस्टन की कॉइल होती है। किसकी कॉइल होती है? टंगस्टन की, ऐसी।
अगर तुम लोग ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे टंगस्टन की कॉइलिंग होती है। अब ये टंगस्टन की कॉइलिंग क्या होती है, जब इसके अंदर से करंट पास होता है, जब इसके अंदर से करंट पास होता है तो वो क्या करता है, ग्लो करना चालू करता है। क्या करता है, ग्लो करना चालू करता है। मतलब वो उतना ज्यादा हीट नहीं प्रोड्यूस करता है, बट क्या प्रोड्यूस करता है, वो लाइट प्रोड्यूस करता है। क्या प्रोड्यूस करता है, लाइट प्रोड्यूस करता है। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का? Okay, but formula will be same, the formula will be same. अगर हम लोग ये बल्ब को छूते थे, देखो बहुत ज्यादा बल्ब यूज कर लिए, उसके बाद बल्ब को छूते थे हाथ जल जाता था, मतलब इतना ज्यादा हीट वो प्रोड्यूस करता था। क्लियर, पक्का समझ में आया एवरीवन, पक्का? What is the effect of Electric Current? भाई हीटिंग इफेक्ट क्या होता है, जितना ज्यादा मैं करंट फ्लो कराऊंगा उतना ज्यादा वो कॉइल क्या करेगा, ग्लो करेगा और प्रोड्यूस करेगा। क्या प्रोड्यूस करेगा, वो प्रोड्यूस करेगा हीट और लाइट। ओके, एग्जांपल क्या बताया मैंने, नाइक्रोम वायर। कौन सा वायर, नाइक्रोम वायर, बहुत, और टंगस्टन वायर। ओके, ये दो एग्जांपल याद रखना। क्लियर एवरीवन? चलो नेक्स्ट कहानी की हम लोग बात करेंगे। Next is nothing but a home electrical connection and fuses. Okay, अब अगर हम लोग बात करें होम इलेक्ट्रिकल, जो हमारे घर में इलेक्ट्रिकल सर्किट होता है, हम लोग ने देखा है ना भाई, बटन दबाया, बटन दबाया पंखा चालू, बटन दबाया लाइट जल गया, बटन बंद किया लाइट बंद हो गया, बटन दबाया प्रेस चालू, बटन बंद किया प्रेस बंद हो गया। यस और नो? सो ये जो सर्किट है that is called as home connection circuit. Okay, इसको हम लोग बोलते हैं होम इलेक्ट्रिकल कनेक्शन या फिर होम इलेक्ट्रिकल सर्किट। ओके, अब यहां पे क्या होता है कि सारे जो तुम्हारे वायर हैं, जो बल्ब हैं, वो एक कनेक्शन से जुड़ी होती है। मान लो कि ये तुम्हारा स्विच है, इसको स्विच बोर्ड बोलते हैं। ओके, स्विच बोर्ड का स्पेलिंग देखो, एक चीज बताता हूं, मेरा स्पेलिंग बहुत खराब है। ओके, मेरा जहां पे आई आया ना वहां पे मैं कंफ्यूज हो गया, जहां पे आई ई आया वहां पे मैं कंफ्यूज हो गया, और एक बार कंफ्यूज हो गया तो कितना भी याद करा लो मेरे को स्पेलिंग याद ही नहीं आता। अब देखो जैसे मैंने स्विच के स्विच का स्पेलिंग में मैं कंफ्यूज हो गया, स्विच का स्पेलिंग क्या होता है, बराबर है, स्विच का स्पेलिंग मेरे ख्याल से नहीं है। ओके, तो स्विच का स्पेलिंग वो तुम लोग देख लेना, थोड़ा सा, थोड़ा बहुत तुम लोग मेरे को स्पेलिंग के लिए थोड़ा बहुत माफ कर सकते हो। ओके, करेक्ट स्पेलिंग मेरे को फटाक से कमेंट सेक्शन में बता देना कि क्या स्पेलिंग होता है। तो this is nothing but your switch board. और यहां से अब बहुत सारे कनेक्शन हुए हैं, कहीं पे फैन लगा हुआ है, यस और no, this is your fan का कनेक्शन। कहीं पे तुम लोग बल्ब ये इस्तेमाल कर रहे हो, लाइट इस्तेमाल कर रहे हो, तो ये तुम्हारा लाइट का कनेक्शन। कहीं पे तुम लोग एसी इस्तेमाल कर रहे हो, यस और नो। कहीं पे तुम लोग फ्रिज इस्तेमाल कर रहे हो, ओके, कहीं पे तुम लोग हीटर इस्तेमाल कर रहे हो, बहुत सी चीजें इस्तेमाल हो रही है, यस और नो। मैं अदर डाल देता हूं। तो ये जो कनेक्शन है ना, ये कनेक्शन को बचाने के लिए क्या होता है, कभी-कभी करंट बहुत ज्यादा हो जाता है। अब करंट बहुत ज्यादा हो गया तो ये चीजें खराब हो जाएंगी ना भाई, ये जो मेरा अप्लायंस है ये अप्लायंस तो खराब हो जाएगा, तो मेरे को लॉस बहुत होगा। तो उस लॉस को बचाने के लिए हम लोग एक इंस्ट्रूमेंट, एक इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं और इलेक्ट्रिकल डिवाइस यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड फ्यूज। कुछ ऐसा दिखता है। ओके, पहले ऐसा दिखता था। ओके, अगर हम लोग बात करें पहले टाइम के, तो पहले टाइम का फ्यूज कुछ ऐसा दिखता था। तुम लोगों ने देखा रहेगा, तुम्हारा जहां पे मीटर लगा रहता है ना, उस मीटर के बाजू में ऐसा फ्यूज लगा रहता है। तो this is called fuse. Okay, और अब जो नए फ्यूज हो गए वो कुछ ऐसे होते हैं, ये तुम्हारा नया अपडेटेड फ्यूज है। अब हम लोग ऐसे फ्यूज यूज करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं एमसीबी। क्या बोलते हैं? एमसीबी।
That is called miniature circuit breaker. क्या बोलते हैं? एमसीबी का मतलब क्या होता है? Miniature circuit breaker. अब यहां पे ये क्या होता है भाई, यहां पे जो फ्यूज होता था ना उसके अंदर पतले वायर होते थे और उस वायर का जो मेल्टिंग पॉइंट होता था वो कम होता था। तो जब इसके अंदर से excess amount of current pass होता था ना तो वो वायर पिघल जाता था। अब वायर पिघल गया मतलब सर्किट ब्रेक हो गया। मान लो यहां पे वायर है, ओके, और ये वायर ऐसा सर्किट से लगा हुआ है और ये फ्यूज है, मान लो ये मेरा फ्यूज है। अब मान लो कि बहुत ज्यादा करंट फ्लो हो रहा है, अब इसके अंदर से बहुत ज्यादा करंट फ्लो होगा तो ये जो फ्यूज है ये पिघल जाएगा। अब जैसे ही फ्यूज है वो पिघल गया, उसके अंदर का वायर पिघल गया, मेल्ट हो गया, वैसे सर्किट ब्रेक हो जाएगा। अब सर्किट ब्रेक हो गया मतलब यहां पे मेरा जो अप्लायंस लगा है वो अप्लायंस को ज्यादा नुकसान नहीं होगा। ओके, तो फ्यूज क्या है भाई? फ्यूज एक ऐसा अप्लायंस है, एक ऐसा डिवाइस है जो क्या करता है, जब कभी भी जो ये है करंट है, जब उसका एक्सेस फ्लो आ जाता है, ओके, मतलब ज्यादा करंट, ज्यादा एनर्जी फ्लो होना चालू करता है तो ये पिघल जाता है और सर्किट को ब्रेक कर देता है। क्या कर देता है? सर्किट को ब्रेक कर देता है। क्लियर? बात समझ में आया? हम लोग पुराना फ्यूज ऐसा होता था कुछ, और नए फ्यूज की बात करें तो नए फ्यूज हमको कुछ ऐसा दिखता है, which is called as MCB, which is called as MCB, that is miniature circuit breaker. पक्का समझ में आ गया एवरीवन? पक्का समझ में आया कैसे काम करता है फ्यूज, क्या होता है फ्यूज? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्यूज। ओके, बहुत बढ़िया, चलो नेक्स्ट। तो आज जो भी हम लोग ने टॉपिक किया ना, आज जो भी हम लोग ने टॉपिक किया उसके ऊपर हम लोग कुछ न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल। तुमको पता है कि एग्जाम में आने के चांसेस गारंटी है, तो हम लोग जो भी आज हम लोग ने टॉपिक किया उसके ऊपर हम लोग न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे। ओके, छोटे छोटे न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे तुम लोग का। चलो तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करो, देखो अगर कोई टॉपिक खत्म होता है तो ये मैं सबको बोलता हूं, हर एक बच्चों को बोलता हूं, तुमको भी बोल रहा हूं, क्या करो कि एक फॉर्मूला लिस्ट तैयार करो। भाई जो भी तुमने आज फॉर्मूला पढ़ा है सारे फॉर्मूला लिस्ट तैयार कर लो और वो फॉर्मूला कहीं पे चिपका दो जहां पे तुम ज्यादा आते जाते हो, जहां पे तुम पढ़ते हो, जहां पे तुम्हारा स्टडी टेबल है, तो तुमको वो याद करने के लिए बहुत इजी पड़ेगा, वो तुमको याद करने के लिए बहुत ज्यादा इजी पड़ेगा। बात समझ में आ रहा है? तो फॉर्मूला लिस्ट देखो, याद करो, उसके बाद सम सॉल्व करने बैठो। ओके, तो फॉर्मूला इंपॉर्टेंट होना चाहिए, याद रखना, मतलब इंपॉर्टेंट है फॉर्मूला, ये याद रखना। So let us start with numerical. क्या न्यूमेरिकल है देखो जरा पढ़ेंगे। A six metre long wire made up of alloy nichrome. मैंने बताया ना नाइक्रोम की कहानी मैंने तुमको बताई, यस और नो। नाइक्रोम किस लिए यूज होता है भाई? जहां पे हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करना पड़ता है। तो सिक्स मीटर मतलब क्या गिवन है, हम लोग सबसे पहले गिवन लिखेंगे। तो गिवन क्या है, लेंथ गिवन है, कितना गिवन है, सिक्स मीटर लेंथ गिवन है, बराबर। Is in the shape into the coil, coil के शेप में है, मतलब कुछ ऐसा शेप है, ऐसा शेप है इसका, कॉइल का शेप है, बराबर। And given for, given for producing heat, it has a resistance of 24 ohm, मतलब इसके पास रेजिस्टेंस कितना है, रेजिस्टेंस है इसके पास 24 ओहम।
ओके, याद रखना ये ओहम का सिंबल है, तो तुम लोग इससे रिप्रेजेंट करना चाहो कर सकते हो, या फिर OHM लिखना चाहो तो भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Can we get more heat if the wire is cut into of its original length and shape into a coil? मतलब उस वायर का जो वायर था उसको कट किया, कट करके आधा बना दिया, तो उसकी वजह से क्या होगा भाई, ज्यादा रेजिस्टेंस मिलेगा। For getting energy the two end of the wire are connected to the source with a potential difference. मेरे को ये पोटेंशियल डिफरेंस गिवन है, पोटेंशियल डिफरेंस मतलब तुम लोग का वी गिवन है ये, तो वी कितना गिवन है, वी गिवन है तुम लोग का, that is V is nothing but 220 volt. तो हम लोग फॉर्मूला कौन सा यूज करने वाले हैं, याद रखना ये पैटर्न है, हम लोग फॉर्मूला कौन सा यूज करने वाले हैं, तो ऐसा हमको सेक्शन बनाना पड़ता है, ये हमारा गिवन का सेक्शन है, ये हमारा फॉर्मूला का सेक्शन है, तो हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे। देखो पावर फाइंड आउट करना है ना, पावर फाइंड आउट करना है, और पावर के लिए मेरे को गिवन क्या है, मेरे को रेजिस्टेंस गिवन है और मेरे को पोटेंशियल गिवन है। तो जरा पीछे जाते हैं, देखो पावर का कौन सा ऐसा फॉर्मूला है जहां पे मेरे को वोल्ट भी गिवन है और रेजिस्टेंस भी गिवन है, मतलब पोटेंशियल भी गिवन है और रेजिस्टेंस भी गिवन है। तो हम लोग कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, power is equal to V square by R, yes और नो। चलो आ जाओ, तो हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे भाई, कौन सा फॉर्मूला हम लोग यूज करने वाले हैं, हम लोग यूज करने वाले हैं power is equals to volt square by R, हाँ है ना। चलो सो सॉल्यूशन, तो हम लोग को पावर फाइंड आउट करना, यहीं पे लिख दो power equals to question mark, मतलब यहां पे हमको समझ में आ जाएगा कि पावर हमको निकालना है, आया ना। तो हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे, क्या होगा, we know that, we know that power is equals to V square by R. तो इनिशियली मान लेते हैं कि रेजिस्टेंस को कट नहीं किया है। कंडीशन ए क्या है, कंडीशन ए है कि भाई हम लोग ने रेजिस्टेंस को कट नहीं किया है। Okay, when consider consider whole wire, पूरे वायर को कंसीडर किया है, होल वायर, तो पावर कितना आएगा देखो जरा, पावर का वी कितना गिवन है मेरे को 220, तो 220 हम लोग पुट कर देंगे, 220 का square divide by resistance, resistance कितना गिवन है दैट इज 24। क्या करेंगे 220 का स्क्वायर करो तो 22 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 22 का स्क्वायर 484 हो जाएगा, यस और नो, तो दैट इज 484, और सिंगल जीरो का स्क्वायर क्या हो जाएगा डबल जीरो, तो डिवाइड बाय 24, इसको 24 से डिवाइड कर लो। ओके देखो मैं डिवाइड करने के लिए मैं तो कैल्सी यूज करने वाला भाई, तुम लोग के लिए रिस्ट्रिक्शन से याद रखना, तुम लोग में से कोई कैल्सी यूज नहीं करेगा। कैल्सी देखो, कैल्सी यूज करोगे, अब मैं कैल्सी क्यों यूज करता हूं, हम लोग कैल्सी क्यों यूज करते हैं, बिकॉज भाई हमारे पास ज्यादा लेंदी वीडियो बनाने का टाइम नहीं है। अगर मैं दो दो घंटे का वीडियो बनाऊं, कैलकुलेशन करूं तो टाइम वेस्ट होगा, तो हम लोग कैल्सी यूज कर सकते हैं। बट तुम लोग के लिए, तुम लोग अगर कैल्सी यूज करोगे तो तुम्हारा जो मल्टीप्लीकेशन डिवीजन का जो प्रैक्टिस है ना वो खराब होगा, तो वो नहीं करना है, तो तुम्हारे एंड से कैल्सी यूज नहीं होनी चाहिए। तो हम लोग को क्या मिला, four eight four double zero, four eight four double zero divide by, divide by क्या करेंगे 24, तो 24 डिवाइड करेंगे, आंसर कितना आ गया, मेरे को आंसर आ गया दैट इज 2016.67 वाट।
तो तुम लोग पूरा वैट लिखना चाहो तो पूरा वैट लिख सकते हो, अगर कैपिटल डब्ल्यू लिखना चाहो तो कैपिटल डब्ल्यू भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात समझ आ गया? ये कब था? जब हम लोग ने भाई पूरा का पूरा वायर कंसीडर किया। अब मेरे को क्वेश्चन में क्या बोला देखो जरा, producing it, it has a resistance इतना, can we get more heat if the wire is cut. अब वायर को कट कर दिया, यस और नो? अब वायर को कट कर दिया तो सेकंड सिचुएशन में क्या मिलेगा मेरे को, कंडीशन बी नाम दे देते हैं इसको। तो कंडीशन बी में क्या मिलेगा, when wire is cut, when wire is cut. अब वायर को कट कर दिया गया है, मतलब रेजिस्टेंस तो आधा हो गया, बराबर, रेजिस्टेंस क्या हो गया, आधा हो गया, ओके, मतलब दैट इज 12 ओम, रेजिस्टेंस कितना हो गया, 12 ओम। बट पोटेंशियल में तो कोई चेंजेस नहीं आएगा ना भाई, पोटेंशियल में कोई चेंजेस नहीं आने वाला, पोटेंशियल तो उतना ही है। तो पावर का सेम फॉर्मूला लगाओ, V square by R, potential कितना ही रहेगा, 220 का स्क्वायर डिवाइड बाय आर, 220 का स्क्वायर कितना होता है, 48400 डिवाइड बाय 12। तो अगर यहां पे हम लोग 484 डिवाइड बाय 12 करेंगे तो आंसर कितना आ रहा है, देखो आंसर आ रहा है दैट इज 4033.33। अब ध्यान से देखो, अब कमेंट करो, अब यहां पे बोला है तुमको कमेंट करने के लिए, यहां पे तुमको बोला है कमेंट करने के लिए, क्या बोला देखो, फॉर गेटिंग एनर्जी, भाई क्या करना है, ज्यादा होगा कि कम होगा, कमेंट करो इस चीज पे, कंक्लूड करो। देखो जब 24 रेजिस्टेंस था तो 216 आया आंसर, जब 12 हो गया रेजिस्टेंस तो कितना आया, 4000, मतलब ऑलमोस्ट उसका डबल, यस और नो, ऑलमोस्ट उसका डबल, मतलब जितना ज्यादा मैं लेंथ को कट करूंगा उतना मेरा पावर, उतना मेरा हीट एनर्जी क्या होगा, बढ़ेगा। क्लियर, बात समझ में आई सबको एवरीवन? पक्का? Take a screenshot for the तुम्हारे रेफरेंस के लिए, बट तुमको वापस से ये सॉल्व करना है, याद रखना, तुम्हारे को वापस से ये चीज सॉल्व करनी है। क्लियर? चलो एक और न्यूमेरिकल देख लेते हैं, एक और कहानी देख लेते हैं। नेक्स्ट कहानी क्या है देखो, नेक्स्ट न्यूमेरिकल क्या बोल रहा है, तो एक टंगस्टन वायर है, ओके, एक टंगस्टन वायर है, तो electrical tungsten bulb is connected into the home circuit, okay, हम लोग ने एक बल्ब लगाया होम सर्किट पे, और home electrical appliance runs at 220 volt, मतलब मेरे को वोल्ट गिवन है, मतलब क्या गिवन है, पोटेंशियल गिवन है, तो सबसे पहले गिवन लिख लेंगे, that is V is equals to 220 volt, है ना। When the switch on a current, इतने, इतना करंट पास हो रहा है, मतलब मेरे को करंट गिवन है, मतलब मेरे को आई गिवन है, I is equals to कितना, 0.45 एम्पियर, कितना करंट गिवन है, 0.45 एम्पियर, फ्लो थ्रू द बल्ब, किससे फ्लो होगा, बल्ब से फ्लो होगा। What must be the power of the bulb, मेरे को बोला है कि भाई कितना पावर होगा, तो मेरे को पावर कैलकुलेट करना है। सबसे पहला क्या कैलकुलेट करना है, पावर कैलकुलेट करना है। नेक्स्ट क्या बोला है, if it is kept for 10 hour how many units of electricity will be consume, मतलब मेरे को यूनिट बताना है इलेक्ट्रिसिटी का कितना कंज्यूम होगा, यस और नो। तो मेरे को इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकालनी है एक तरह का, इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकालनी है कब? When when time is equals to 10 hour. Time कितना है मेरे को? 10 आवर। तो कौन कौन सा फॉर्मूला यूज होगा देखो जरा। तो सबसे पहले फॉर्मूला कौन सा यूज होगा देखो, V और I given है तो पावर का कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? Power is equals to VI। और इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कौन सा फॉर्मूला यूज होगा? इलेक्ट्रिकल एनर्जी का हम लोग के पास फॉर्मूला है ना, that is power into time, power into time. तो ये वाला फॉर्मूला हमको इस्तेमाल करना है, ये दोनों फॉर्मूला हमारा इस्तेमाल होगा, ध्यान देना। ओके चलो सॉल्यूशन स्टार्ट करें पक्का। तो सबसे पहला मैं दो सेकंड के लिए वेट करूंगा, तुम लोग वीडियो पॉज करो, वीडियो पॉज करके पहले खुद से सॉल्व करो। मैंने तुमको फॉर्मूला दे दिया है, तुमको वैल्यू पता है, खुद से सॉल्व करो, वीडियो पॉज करो, खुद से सॉल्व करो। सॉल्व कर लिया सब लोग ने, वीडियो पॉज है। चलो अब मैच करो किसका आंसर राइट आ रहा है, किसका आंसर रॉन्ग आ रहा है, तो तुमको समझ में आएगा, तुमको सेल्फ एनालाइज होगा कि कहां पे मैंने गलती की, क्या मुझसे गलती हो गई। ओके उसको करेक्ट करो। तो पहला फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे power is equals to VI। देखो V कितना है, that is 220 into I, I कितना है 0.45। तो क्या ही हो जाएगा अगर मैं वापस कैलकुलेटर यूज करूं, तुम लोग बोलोगे सर के तो मजे मजे नहीं है, बस हम लोग को एक एडवांटेज है, यस और नो। तो कितना आ रहा है 220 इंटू that is 99, तो यहां पे आ गया 99 वैट। कितना आ गया 99 watt. This is nothing but power. But अगर इलेक्ट्रिकल एनर्जी की बात करूं तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी कितना आ जाएगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कितना आ जाएगा, that is power into time. तो पावर कितना ही आया मेरा 99 इंटू टाइम कितना है 10 आवर, तो कितना ही आ जाएगा 990। This is nothing but watt hour, this is nothing but watt hour. But मुझे पता है ना watt is the very small unit, तो इसको मैं किलोवाट में कन्वर्ट करूंगा। तो किलोवाट में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड करूंगा, यस और नो। तो यहां पे क्या आ जाएगा 990 divide by 1000, that is kilowatt hour. तो इसको डिवाइड करूंगा तो क्या मिलेगा 0.99 किलोवाट आवर। और इसको ही हम लोग वन यूनिट बोलते हैं, यस और नो। तुम लोग के घर पे जो यूनिट आता है that is called one unit, वो वन यूनिट है क्या? यही तो वन यूनिट है, यही तो तुम्हारा वन यूनिट है, किलोवाट आवर। तो कितना यूनिट होगा, कितना यूनिट यूटिलाइज होगा, that is 0.99 unit utilise होगा। ये मेरा इलेक्ट्रिकल एनर्जी है। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का? ओके, अब चेक करो किसका किसका आंसर राइट आया था, कमेंट करके मेरे को बताओ कि सर मेरा आंसर राइट आया था, फटाफट। और जिसका रॉन्ग आया था देखो तुमने क्या मिस्टेक किया, कहां पे तुमको आंसर गलत मिल गया। स्क्रीनशॉट ले लिया एवरीवन, पक्का? देख लो, चलो बहुत बढ़िया। ओके, सो समझ में आया आज का टॉपिक सबको? बेहतरीन टॉपिक आज हम लोग ने कंप्लीट किया। हम लोग ने इलेक्ट्रिकल एनर्जी देखा, इलेक्ट्रिकल पावर देखा, हीटिंग इफेक्ट देखा, फ्यूज देखा। ओके, नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग बात करेंगे तुम्हारा मैग्नेटिक इफेक्ट, मतलब जब करंट फ्लो होता है तो करंट जब फ्लो होता है तो वो मैग्नेटिक इफेक्ट दिखाता है। वो कहानी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर से कंटिन्यू करेंगे। क्लियर? बात समझ में आ गई एवरीवन? तो अगर तुम लोग ने यहां तक वीडियो देखा है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, अगर शेयर करो भाई, शेयर करो कि कोई नया सर आया है तुमको पढ़ा रहा है, अच्छा लगा तो कमेंट करके बताओ, खराब लगा तो भी कमेंट करके बताओ, मैं सुधारने की कोशिश करूंगा। अगर कुछ डाउट है तो भी तुम लोग कमेंट करके बता सकते हो। हाँ, अगर तुमको कुछ डाउट है, कुछ अगर डिस्कशन करना है तो मैंने Instagram का आईडी दिया हुआ है यहां पे, तुम लोग जाके मुझे वहां पे डीएम करके पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहां पे मैंने दिया हुआ है आई संजीव अंडरस्कोर पांडे, तो वहां जाके तुम लोग डीएम कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, वहां पे हम लोग डिस्कशन कर सकते हैं। क्लियर एवरीवन? चलो, सो अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके, और तुमको पता है Jrtutorials का एप्लीकेशन आ गया है, तो फटाफट जाओ डाउनलोड करो, रिव्यूज दो, उस पर बहुत बेहतरीन कंटेंट आने वाले हैं। ओके, चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.